Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में मंडौर के प्रतिहारों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा वीडियोस को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो देखिएगा, मंडौर के प्रतिहारों के बारे में पढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि अपन लोगों ने प्रतिहारों के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ लिया है। प्रतिहारों की जानकारी के स्रोत हैं, गुर्जर प्रतिहार कौन थे, इन सभी बातों के बारे में हमने पहले पढ़ लिया है। और हम जो भी वीडियो बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, अतः वीडियोस को आप बार-बार देखें और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं मंडौर के प्रतिहार। मंडौर के प्रतिहार शासक। प्रतिहारों के 26 शाखाओं में मंडौर के प्रतिहार सबसे प्राचीन एवं महत्वपूर्ण शाखा थी। इनके बारे में हमें जोधपुर एवं घटियाले के शिलालेखों से जानकारी मिलती है। जोधपुर का शिलालेख 836 ईस्वी का है। घटियाले से दो शिलालेख मिले हैं, एक 837 ईस्वी का और दूसरा 861 ईस्वी का। इनसे पता चलता है कि प्रतिहारों के गुरु हरिश्चंद्र नामक ब्राह्मण के दो पत्नियां थी, एक ब्राह्मणाई और दूसरी क्षत्राणी। ब्राह्मण पत्नी से उत्पन्न संतान ब्राह्मण प्रतिहार कहलाई और क्षत्राणी पत्नी भद्रा की संतान क्षत्रिय प्रतिहार हुए। भद्रा के चार पुत्र उत्पन्न हुए, कौन-कौन? भोगभट्ट, कदक, रजिल और दह। इन चारों भाइयों ने मिलकर मंडोर अर्थात मांडव्यपुर को जीत लिया और उसकी सुरक्षा के लिए प्राचीरों का निर्माण करवाया। ओझा के अनुसार हरिश्चंद्र का समय छठवीं शताब्दी के आसपास होना चाहिए। उसके वंशजों में नागभट्ट प्रथम पराक्रमी शासक हुआ। वह रजित का पोता था। उसने अपने राज्य का काफी विस्तार किया और मंडौर से 60 मील की दूरी पर स्थित मेड़ता नगर को अपने राज्य की राजधानी बनाया। इससे नागभट्ट के राज्य के विस्तार की जानकारी मिलती है। उसकी 10वीं पीढ़ी में शिलुक नाम का राजा हुआ। उसके बारे में कहा जाता है कि उसने वल मंडल के भाटी राजा देवराज को पराजित कर अपने राज्य की सीमाओं का विस्तार किया। सिलुक विविध भाषाओं का ज्ञाता था और एक अच्छा कवि भी था। उसके दो रानियां थी, भाटी रानी से बाउक और दूसरी रानी ककुक नाम के पुत्र हुए।
भाटी रानी से बाउक और दूसरी कोई रानी थी, उससे ककुक नाम का पुत्र पैदा हुआ था। बाउक ने अपने शत्रु राजा मयूर को पराजित किया। इसी बाउक ने आठ ईस्वी की प्रशस्ति को उत्कीर्ण करवाया, जिसमें उसने अपने वंश का विवरण दिया है। बाउक के बाद उसका भाई ककुक प्रतिहारों का राजा बना। उसने उसने घटियाले के शिलालेखों को उत्कीर्ण करवाया। इन लेखों से पता चलता है कि मारवाड़, जैसलमेर, मल, तमणु, अज एवं गुर्जरात्रा में वह काफी लोकप्रिय था। संभव है कि कुछ क्षेत्रों में उसका राजनीतिक प्रभाव भी रहा हो। उसने व्यापार वाणिज्य को प्रोत्साहन दिया, शिल्पकारों, विद्वानों तथा गुणीजनों को आश्रय दिया। शिलालेख उसको एक न्यायप्रिय एवं प्रजापालक शासक बतलाते हैं। प्राप्त साक्ष्यों से पता चलता है कि बारहवीं शताब्दी के मध्य में मंडोर के आसपास के क्षेत्रों पर चौहानों का प्रभुत्व स्थापित हो गया था, परंतु मंडोर दुर्ग प्रतिहारों की इंदा नामक शाखा के अधिकार में बना रहा। अन्य प्रतिहार वंशियों ने शायद चौहानों के सामंतों के रूप में शासन करना शुरू कर दिया था। तेरह सौ पचानवे ईस्वी में इंदा प्रतिहार सामंतों ने अपने राजा हम्मीर से परेशान होकर राठौड़ वीरम के पुत्र राव चुंडा को मंडोर का दुर्ग दहेज में दे दिया था। संभव है चुंडा ने बलात् अधिकृत किया हो। जो भी हो, इस घटना के साथ ही प्रतिहारों का प्रभाव समाप्त हो जाता है और धीरे धीरे समूचा मारवाड़ राठौड़ों के अधिकार में चला जाता है। मंडौर के गुर्जर प्रतिहारों के राज्य विस्तार के संबंध में डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा का अनुमान है कि वह जोधपुर से 40 मील उत्तर पश्चिम और 60 मील के लगभग उत्तर पूर्व में चारों ओर फैला हुआ था। डॉक्टर बैजनाथ पुरी ने लिखा है, ऐसा प्रतीत होता है कि मंडौर के गुर्जर प्रतिहारों का राज्य विस्तार काठियावाड़ तक विस्तृत था और राजस्थान के शेष भूभाग पर कन्नौज के या फिर मालवा तथा गुजरात के प्रतिहारों का शासन था। मंडोर के शासकों, उनकी रानियों और पुत्रों के विरुद्धों अर्थात महारागी, रागी, भूधर आदि से अनुमान लगाया जा सकता है कि वे दीर्घकाल तक स्वतंत्र शासकों के रूप में शासन करते रहे होंगे। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने मंडोर के प्रतिहारों के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से आपको गुर्जरों के बारे में हम और भी काफी कुछ पढ़ाएंगे, तो बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।